Bhagalpur में सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती एवं इंदिरा गांधी के शहादत दिवस के मौके पर त्रिमूर्ति चौक से पटेल प्रतिमा तक एकता मार्च का आयोजन किया गया। आयोजन सरदार पटेल स्मारक समिति के द्वारा किया गया। एकता मार्च में सभी संगठन के कार्यकर्ता सहित डॉक्टर, शहर के समाज सेवियों और नगर विधायक अजीत शर्मा ने हिस्सा लिया। वहीं सरदार पटेल की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर सरदार पटेल के द्वारा बताए गए रास्ते पर चलने का संकल्प लिया गया। वहीं उनकी जीवनी पर चर्चा की गई। Bhagalpur विधायक अजीत शर्मा के आवास पर इंदिरा गांधी की पुण्यतिथि और सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती मनाई गई। अजीत शर्मा ने पुष्प अर्पित कर उन्हें श्रद्धांजलि दिया। इस दौरान कांग्रेस के कई कार्यकर्ता मौजूद थे। अजीत शर्मा ने कहा कि पाकिस्तान ने जब भारत पर हमला किया था, तब इंदिरा गांधी ने दुर्गा का रूप धारण कर मुंह तोड़ जवाब दिया था। पाकिस्तान पीछे हट गया था। वहीं सरदार वल्लभ भाई पटेल हम सबों के आदर्श नेता थे। हम सबों को मिलकर एकता का परिचय देना ही उनके लिए सच्ची श्रद्धांजलि होगी। बिहार राज्य के दौरान लागू शराबबंदी को लेकर Bhagalpur के आम लोग भी नशा के खिलाफ जागरूक हो रहे हैं। इसी क्रम में हबीबपुर थाना क्षेत्र के खिर्री बांध पंचायत वार्ड नंबर चार के भैरवपुर गांव और जमनी पंचायत के लोगों ने मुखिया अजय राय के नेतृत्व में आम सभा कर गांव में नशा एवं जुआ खेलने वालों के खिलाफ अभियान छेड़ने की बात कही। गांव के जनप्रतिनिधियों ने बैठक कर गांव के हर एक घर में जाकर गांव के बड़े बुजुर्गों को, घर के बच्चों को समझाने की अपील की कि वो नशा और जुआ की लत से दूर रहे। वहीं ऐसा नहीं करने पर गांव के लोग ऐसे लोगों के खिलाफ प्रशासन की मदद से उस पर कार्रवाई की बात कर रहे हैं। नशा और जुआ खेलने की लत से लगातार अपराध की घटनाओं में गांव में इजाफा हो रहा है। इसको लेकर ग्रामीणों ने बैठक कर पहल की शुरुआत की। वहीं जनप्रतिनिधियों का कहना है कि उन लोगों के साथ प्रशासन का सहयोग है। अगर ऐसे तत्व पकड़े जाते हैं तो उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। नौगछिया के जगतपुर झील का जायजा Bhagalpur के उप विकास आयुक्त प्रतिभा रानी ने अधिकारियों के साथ लिया। निरीक्षण के दौरान उनके साथ Bhagalpur वन विभाग की टीम और नौगछिया के स्थानीय पदाधिकारी भी मौजूद थे। मौके पर डीडीसी प्रतिभा रानी ने कहा कि जगतपुर झील में विभिन्न प्रकार के एक सौ इकहत्तर प्रजाति के अप्रवासी पक्षी जाड़े के मौसम में आते हैं। ऐसी स्थिति में यह इलाका पर्यावरण के दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। अप्रवासी पक्षियों के आने का सिलसिला शुरू भी हो गया है। डीडीसी ने झील का निरीक्षण करने के बाद कहा कि झील की स्थिति ठीक ठाक नहीं है। पूरे झील को जलकुंभी ने ढक लिया है। आसपास गंदगी भी है। ऐसी स्थिति में आवश्यक विमर्श के बाद झील के जीर्णोद्धार की कार्रवाई शुरू की जाएगी। Bhagalpur के डीएफओ भरत सिंह चिंतापल्ली ने कहा कि मेहमान पक्षियों के आगमन को लेकर यह इलाका काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। इसे पर्यटन की दृष्टि से बढ़ावा दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि इतनी बड़ी संख्या में मेहमान पक्षी का आगमन पूरे बिहार राज्य में कहीं नहीं होता। मौके पर नौगछिया एसडीओ यतेंद्र कुमार, वन क्षेत्र पदाधिकारी नौगछिया, समाजसेवी प्रदीप कुमार यादव, परबत्ता थाना अध्यक्ष रामचंद्र यादव समेत कई स्थानीय लोग मौजूद थे।
इसके आप देख रहे हैं कि बहुत सारी जलकुंभी यहाँ पे हो गई है और जैसा डीएफओ साहब ने बताया यहाँ एक सौ इकहत्तर डिफरेंट तरह की जो पक्षियाँ हैं वो यहाँ आते हैं। तो उनके नज़रिए से ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण जगह है वन विभाग के लिए और बहुत अच्छी जगह है जहाँ पे इतनी सारी इतने सारे बर्ड्स आते हैं। तो इसी को हम लोग बचा सकें। ये जलकुंभियों के रहने से जो झील है उसका सीमांकन जो है कम होते जा रहा है धीरे धीरे झील ख़त्म हो रही है। उसको बचाने के लिए, कंजर्वेशन के लिए और उसको डेवलप करने के लिए ताकि देश भर में इस जगह के बारे में लोग जानें और बर्ड देखने वाले जो लोग होते हैं, खास करके इस क्षेत्र में काम करने वाले जो लोग होते हैं, उनको यहाँ आकर्षित कर सके ताकि लोकल लोगों को भी इसका जानकारी हो और आगे चल के उनको इससे कुछ फ़ायदा हो।
भागलपुर में लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान का जन्मदिवस धूमधाम के साथ मनाया गया। जन्मदिवस के मौके पर लोजपा कार्यकर्ताओं ने केक काटकर और चिराग पासवान की तस्वीर को मिठाई खिलाकर जन्मदिवस मनाया। साथ ही लोक जनशक्ति पार्टी के कार्यकर्ताओं ने एक दूसरे को मिठाई खिलाकर अपने राष्ट्रीय अध्यक्ष के जन्मदिवस की खुशियाँ मनाई। लोजपा के जिला अध्यक्ष सप्तऋषि पांडे की अध्यक्षता में आयोजित कार्यक्रम के दौरान पूर्व विधानसभा प्रत्याशी अमर कुशवाहा एवं डॉक्टर मृणाल शेखर सहित सैकड़ों कार्यकर्ता मौजूद थे। इस दौरान अमर कुशवाहा और डॉक्टर मृणाल शेखर ने कहा कि यह हम लोगों के लिए खुशी की बात है कि चिराग पासवान का हम सभी जन्मदिवस मना रहे हैं। चिराग पासवान हमारे नेता हैं, उनकी उम्र बहुत कम है, लेकिन अनुभव बहुत ज़्यादा। इस कारण हमारे लक्ष्य को पूरा करने में उन्हें बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा। हम सभी आज उनके जन्मदिवस पर सारे कार्यकर्ता एक दूसरे को मिठाई खिलाकर चिराग पासवान के जन्मदिवस की खुशी का इजहार कर रहे हैं। कोतवाली थाना परिसर में इंस्पेक्टर रामप्रीत की अध्यक्षता में एक विशेष बैठक आगामी काली पूजा विसर्जन, छठ पूजा, गोपाष्टमी एवं अन्य पर्व त्यौहार को लेकर आयोजित की गई। बैठक में शांति समिति के सदस्यों सहित काली पूजा महासमिति की भी सदस्य शामिल रहे। शांति समिति के सदस्यों के द्वारा काली पूजा से संबंधित विभिन्न मुद्दों पर अपना विचार रखा गया एवं शांति, सुरक्षा, सौहार्द, परस्पर तालमेल के साथ त्यौहार संपन्न कराने पर बल दिया गया। सुल्तानगंज थाना क्षेत्र के अब्जूगंज हॉल्ट के पास अपराध की योजना बना रहे पाँच युवक को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। पकड़े गए युवक की पहचान नासोपुर गाँव के रहने वाले कुणाल कुमार, शिवनंदरपुर गाँव के रहने वाले बिमल कुमार, जनार्दन प्रसाद यादव, टुनटुन यादव, शुभम कुमार, वहीं एक अन्य अपराधी का नाम रुपेश कुमार है जो मस्दी गाँव का रहने वाला है। पकड़े गए युवक के पास से पुलिस ने मारुति सुजुकी स्विफ्ट, एक देसी पिस्तौल, तीन जिंदा कारतूस, चार मोबाइल फोन, सिगरेट, गुटखा सहित कई सामान को बरामद किया है। सुल्तानगंज थाना अध्यक्ष लाल बहादुर ने बताया कि दीपावली और काली पूजा को लेकर विशेष छापेमारी की जा रही है। इसी दौरान सुल्तानगंज के अब्जूगंज हॉल्ट के पास से देर रात पाँच युवक को हथियार के साथ गिरफ्तार किया गया है। पकड़े गए अपराधियों का आपराधिक इतिहास खंगाला जा रहा है, जिसके बाद आवश्यक कार्रवाई कर न्यायिक हिरासत में भेज दिया जाएगा।
लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल के जन्मदिवस को जगदीशपुर स्थित साई बिहार में एकता दिवस के रूप में मनाया गया। मौके पर जदयू के पूर्व महानगर जिलाध्यक्ष सुड्डू साई ने उनकी जीवनी पर प्रकाश डालते हुए कहा कि सरदार वल्लभ भाई पटेल राष्ट्रीय एकता के शिल्पकार थे। आज़ादी के पूर्व भारत में पाँच सौ बासठ देसी रियासतें थी, जिनका लौह पुरुष सरदार पटेल ने भारत में विलय करवाया था। वे राष्ट्र के एकता के महान शिल्पकार थे। कार्यक्रम में सुड्डू साई, पूर्व जिलाध्यक्ष महानगर जदयू भागलपुर के अलावा निशांत कुमार, जयराम सिंह, रमाकांत मंडल, शिवशंकर यादव, अजय सिंह सहित अन्य लोग उपस्थित थे। नाथनगर स्थित सिपाही प्रशिक्षण विद्यालय में लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया गया। अवसर पर देश की अखंडता और एकता को बनाए रखने को लेकर संकल्प भी लिया गया। इस दौरान सिपाही प्रशिक्षण विद्यालय में मौजूद प्रशिक्षण ले रहे सिपाहियों के द्वारा एक आकर्षक परेड भी निकाला गया। परेड में करीब 550 प्रशिक्षु जवानों ने हिस्सा लिया। प्राचार्य मिथिलेश कुमार ने राष्ट्रीय एकता दिवस के अवसर पर देशवासियों से अपील किया कि देश को सर्वोपरि माने, यदि राष्ट्र की एकता और अखंडता खतरे में पड़ गई तो लोगों का जीवन खतरे में पड़ जाएगा।
और इस अवसर पर देश की एकता और अखंडता बनाए रखने का हम लोगों ने संकल्प किया। एक आकर्षक परेड का भी आयोजन किया गया। सभी जवानों ने भी राष्ट्र की एकता और अखंडता बनाए रखने के लिए संकल्प लिया।
कितने जवान सर शामिल हुए इसमें?
इसमें लगभग पाँच साढ़े पाँच सौ जवानों ने हिस्सा लिया है। हमारे प्रशिक्षु अभी यहाँ प्रशिक्षण कर रहे हैं, वही सारे जवान लोग इसमें हिस्सा लिए और एक आकर्षक परेड का भी प्रदर्शन इन्होंने किया।
जगदीशपुर प्रखंड क्षेत्र के अंतर्गत कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय जगदीशपुर में राष्ट्रीय एकता दिवस पर प्रभात फेरी के साथ सरदार वल्लभ भाई पटेल के चित्र पर माल्यार्पण तथा पुष्प अर्पित कर नमन करते हुए मनाया गया। बच्चों के बीच राष्ट्रीय एकता विषय पर चित्रांकन, निबंध, कविता प्रतियोगिता कराया गया। सभी कर्मियों तथा बच्चों ने इस अवसर पर एकता बनाए रखने के लिए शपथ ग्रहण किया। संचालक आशुतोष चंद्र मिश्र ने बच्चों को संबोधित करते हुए कहा कि राष्ट्रीय एकता एक ऐसी ताकत है जो समाज को एक दूसरे के साथ जोड़े रखती है और उन्हें ताकतवर बनाती है। एकता का मतलब है एक साथ मिलकर रहना, काम करना और एक दूसरे को समझना। इसका सबसे अच्छा उदाहरण अपना विद्यालय है, जहां सभी अलग-अलग गांव, जाति, धर्म के हैं, पर सभी मिलकर मित्रवत व्यवहार करते हुए शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं और सभी एक दूसरे से सीखते हैं। यही हमारे देश की महानता है। वार्डन फूल कुमारी ने बच्चों को संस्कृत में बूढ़े पिता और उसके बच्चे की कहानी सुनाकर एकता के महत्व को समझाने का प्रयास किया। इस अवसर पर फूल कुमारी, सपना कुमारी, सुशीला, वृंदा, रिंकू, राजकिशोर, छात्रा ममता, सोनाली, काजल, निशा, कोमल सहित सभी बच्चे उपस्थित रहे।